विधायक मुकेश वर्मा भी यहां पर मौजूद हैं उनसे बात करते हैं सर क्या इतने दिन से गूम रहा है प्रचायर कर रहा है क्या माहौ लग रहा है सर अभी लगवक्त दो हफते से हम जो कश्यर मिशाद लोधी बिंद और मल्लाओ समाज के जो गाओं है जिनकी बूथे हैं कि कठेरिय समाज की भी बहुत बूथे हैं तो हम उन बूथों पर गए उन गाओं में गए तो बहुत अच्छा माहौ लग रहा है और सबसे बड़ी बात यह है कि जो नौजबान बच्चे हैं जो पड़े लिखे बच्चे हैं बेटी हैं वो कहती हैं कि साब आप समाजवादी पार्टी से हो हमने की यहां साब साब जूट बोलो पार्टी के लोग अगर आएंगे तो हम उन्हें लताड के यहां से भगाएंगे मतलब आप यह समय लो कि पीडिये के माध्यम से समाजवादी पार्टी का जो पर्चम करहल में लहरा रहा है आने वाला समय बताएगा साब बहुत बोटों से जीत होगी और सभी सोसित हैं पिछड़े हैं दलित हैं परेशान हैं इविन देट के यहां पर हमने देखा है कि एक वर्ग विसेस ने गरीबों की जमीनों को घेर है ना यहां तमाम लोगों ने सिकाइटें की कि उनके बच्चे धंका रहे हैं और इवन के कहीं ने कहीं तो अधिकारी भी धंका रहे हैं और करहल की सीट निस्चत तोर पर हम जीतेंगे अधिकारी चाहे जित्ती बेईमानी कर लें करहल की सीट सो में सो जीतेंगी सब बियो भारती जनता पार्टी जिन जातियों का आपने नाम लिया बिंद केवट मला कहर कश्चप माजी मजवार तुरया बंजारा बहलिया आरा करकवंसी जो भी जाती हैं आप बता रहे हैं कि उनके बीच में हम जा रहे हैं तो ये तो भाजपा इस पर अपना पूरा दावा कर रही है कि ये वोट तो हमारा ही है भाजपा भाजपा नहीं है भारती जूट बोलो पार्टी है और वो जितना सफाई से जूट बोल सकते हैं उन्होंने तो पीच्डी कर लिए इसमें और मुझे लगता है कि वो डिलिट कर अन्यवाले इन समाजों को तो कभी उन्होंने माण सम्मान दिया नहीं । उन्हों कहा था पारिटी के समय के हम इन Elle can को अलग से आरचला की वेवस्ता करेंगे कहीं कर पाए वो हुआ रहे और उनका मंत्री कब चला जाए यही उन्हें पता नहीं है वह तो समाजवादी पाटी में आने के लिए तही आने बात चीत कर लीजे बुला लीजे ना बात हुई क्या आप लोगों कुछ वह समय आएगा तो निश्वत रूप से सारे लोगे कठे हो जाएंगे बातचीत कुछ हुई है कुछ संकेत दिये वह संकेत खुदी दे रहे हैं उनके सब्दों से संकेत लग रहा है कि उन्होंने जब यह वाइदा किया था कि दलितों को और जो मजवार के वट कहार जो कौम लोग हैं उनको आरचन मिलना चाहिए वह आचन दिलाई नहीं पाएं सासा लोग है तो मुकेश वर्मा जी को सुना आपने बहुत सारी बातें उन्होंने कई और बहुत साफतोर पर संदेश उन्होंने दिया है कि यहां पर जो पिछडी जातिया हैं जो निचले तपके के ल कर रहे हैं और इस बार चुनाओ यहां बेहतर होगा कि अधार में निखिल के साथ सीमा अब नकवी भारत समाचार